हेलो बच्चों, फिर से आप सभी स्वागत करते हैं आपके अपने यूट्यूब चैनल बिकम TOPPER पे। और जैसा कि इंटीग्रेशन चल रहा है, काफ़ी टाइम से चल रहा है, कई सारे वीडियोस उसके आ चुके हैं, लेकिन मैं आराम आराम से ही आपको पढ़ाऊंगा ताकि अगर कभी भी आपको कोई भी किसी भी क्वेश्चन में दिक्कत हो आप जाके आराम से उसमें देख के ये डिसाइड कर सकते हैं कि अरे मैंने गलती की तो क्या की, ठीक है। मैं जल्दी से नहीं पढ़ाऊंगा, आराम से ही पढ़ाऊँ क्योंकि टाइम है। और एक साइड से बहुत ही रफ्तार से चैप्टर्स को आगे मैं बढ़ा रहा हूँ। इंटीग्रेशन जो चैप्टर मैं आपको पहले भी बहुत बार बता चुका हूँ, ये इतना मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर है कि मैथ में कम से कम 15 से 20 नंबर का आ, की एक बहुत अच्छी पोजीशन रखता है। अगर आप इंटीग्रेशन को बहुत अच्छे तरीके पढ़ते हैं तो आप ये समझिए कि आप बहुत ही अच्छे मार्क, अब तो खैर 100 नंबर का पेपर होना चाहिए, इसमें कोई प्रैक्टिकल होता नहीं, तो कम से कम 30 नंबर का इंटीग्रेशन आना है तो आना है। पूरी मैथ में 30 नंबर का सिर्फ इंटीग्रेशन आना है। इंटीग्रेशन को बहुत कायदे से पढ़ें, एक एक क्वेश्चन को बहुत ध्यान से पढ़ेंगे तभी कुछ होना है, अदरवाइज इंटीग्रेशन में दिमाग नहीं लगेगा। और जो अब जो क्वेश्चन चल रहे हैं बहुत अच्छे क्वेश्चन चल रहे हैं, हर एक चीज़ को बारीकी से समझो कैसे करते हैं, कैसे किया जा रहा है, और ये होगा तो कैसे होगा, ये होगा तो कैसे होगा। इसलिए मैं इतना आराम से पढ़ा रहा हूँ और अच्छे से पढ़ा रहा हूँ बिना किसी बात के। अब चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन। मैंने कल एट नंबर क्वेश्चन, कल की वीडियो में सिर्फ थ्री क्वेश्चन पढ़ाते ताकि आपको बेस क्लियर हो जाए, और आज मैं आगे के क्वेश्चन कराता हूँ, तो अब ध्यान से देखिएगा, ठीक है। चलो देखो, तो बेटा कल हमारे एट नंबर क्वेश्चन तक कंप्लीट हो गए थे, आज मैं कराऊंगा नाइन नंबर क्वेश्चन से, और बड़े ध्यान से देखेंगे, बड़े प्यार से देखेंगे ताकि समझ में आना चाहिए, ठीक है, ताकि समझ में आना चाहिए, ठीक है। बात करते हैं अपने नाइन नंबर क्वेश्चन में लिखा है three x plus five upon लिखा गया है x cube, x cube minus का एक्स स्क्वायर और माइनस का एक्स और प्लस का वन, ठीक है। तो यहाँ पे तो सर जी आपने बोला, यहाँ पे सबसे पहली बात ये देखो प्रॉपर फंक्शन है कि नहीं है, तो जी बिल्कुल प्रॉपर फंक्शन है, क्योंकि जो अंश की सर, अंश की जो घात है वो हर की घात से छोटी है, मतलब प्रॉपर फंक्शन है। तो अब क्या करेंगे, अब ये देखो ऐसे तो होगा नहीं, मतलब इसको कुछ ना कुछ हम क्या करेंगे, इसका फैक्टर, इसको मैं फैक्टर इसके कर देंगे, ठीक है, थोड़े छोटे छोटे फैक्टर करेंगे। तो अगर आगे लिख दें कि three x plus five upon क्या होगा, देखो इनसे दोनों से आप एक्स स्क्वायर कॉमन ले सकते हो, जी सर बिल्कुल ले सकते हैं। तो इससे और इससे हमने कॉमन लिया एक्स स्क्वायर, तो बेटा अंदर मेरा क्या बच गया, तो अंदर बच गया एक्स माइनस का वन, ठीक है। इनसे दोनों से कॉमन लिया, चूंकि अगर इसको ऐसे ही बना लिया तभी तो फैक्टराइजेशन हो पाएगा इनका। तो अगर हमने इसको इससे मैंने लिया माइनस का वन, तो आ गया एक्स माइनस का वन आ गया, ठीक है, बात समझ में आ गई। अच्छा, तो अगर इसी को और हम अगर आगे बढ़ाना चाहें तो आ गया six x three x plus five upon क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा x plus one x minus one, और एक साइड क्या आ जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस का वन।
एक्स स्क्वायर माइनस का वन आ जाएगा। तो अब यहाँ पे ये देखो एक्स स्क्वायर माइनस का वन दो घात हो जाएगा, तो क्या इसमें स्क्वायर नहीं लगा सकते हैं? तो एक्स स्क्वायर माइनस का वन स्क्वायर नहीं कर सकते हैं। ये एक फार्मूला बन गया A square minus B square का। तो six x three x plus three x plus five upon x minus one, और इसको जब तोड़ेंगे A square plus B square को टूटेगा ए प्लस बी और ए माइनस बी, तो ये टूटेगा एक्स प्लस वन और एक्स माइनस वन पे टूटेगा, ठीक है। अगर थोड़ा सा और आगे बढ़ाने की कोशिश करें तो क्या है, ऐसे नहीं हो जाएगा। देखो ये देखो x minus one x minus one, तो एक्स माइनस वन का होल स्क्वायर नहीं हो जाएगा, तो जी सर बिल्कुल हो जाएगा। तो हमने लिख दिया एक्स माइनस वन का होल स्क्वायर और एक्स प्लस वन। यहाँ तक सबसे पहले तो आपने इस सवाल को सुधार के उतना लिखा, इतना किया। अब आप जानते हैं कि यहाँ हम क्या करेंगे, आंशिक भिन्न लगा देंगे। तो बेटा यहाँ से देखना, उस सवाल को यहाँ से रिलेट करना कि ये क्या हो जाएगा। तो यहाँ पे क्वेश्चन वो था सिक्स एक्स प्लस का five upon x minus one का होल स्क्वायर और एक्स प्लस वन, ठीक है, ठीक है। और इसका करें तो आ जाएगा a upon x plus one plus b upon, ये देखो स्क्वायर में लिखा है तो एक बार लिखेंगे और फिर प्लस सी अपॉन स्क्वायर लिखेंगे। एक बार हमने लिखा एक्स माइनस वन और फिर उसके बाद लिख दिया c upon x minus one का होल स्क्वायर। बताओ कोई दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं है। इनका एलसीएम लेते हैं, जैसा कि आप सभी जानते हो, जिसको मैं नहीं बता रहा हूँ, मैं डायरेक्टली लिखता हूँ। क्या हो जाएगा, हो जाएगा three x plus five is equals to a, इसके साथ ये है तो ये नहीं आएगा, बाकी स्क्वायर इसके साथ आ जाएगा, समझ गए। ए एक्स माइनस वन का होल स्क्वायर प्लस का बी, अब बी के साथ ये नहीं आएगा, लेकिन ये नहीं आएगा तो ये आएगा और स्क्वायर आएगा साथ में, सॉरी ये आएगा और एक, एक ये आएगा क्योंकि एक ये कट जाएगा, समझ गए। तो अगर आपको बेटा गुणा भाग में दिक्कत है, लासा मासा में दिक्कत है, वो दिक्कत मैं आपकी सॉल्व नहीं कर पाऊंगा। मैं आपको क्वेश्चन बता सकता हूँ, उसका तरीका बता सकता हूँ, लेकिन गुणा भाग जोड़ घटाना ये सब आपके विषय की बातें होनी चाहिए, समझ गए। प्लस का सी, सी में ये कट गया तो आ जाएगा x plus c x plus one आ जाएगा, ओके। चलो अब हमको यहाँ से ए बी सी की वैल्यू निकालनी होती है, जैसा कि आप सब जानते हैं। तो मुझे बताओ अगर मुझे ए की वैल्यू निकालनी है तो अगर बी की जगह पे मैं माइनस का वन रख दूँ तो इसमें माइनस का वन ये जीरो, इसमें माइनस का वन ये जीरो, तो ए की वैल्यू आएगी, पक्का आएगी। तो मैंने लिखा x is equal to minus one रखने पर कितना हो जाएगा, माइनस वन रखो तो हो जाएगा माइनस का थ्री प्लस का five is equal to minus का वन रखा, माइनस का वन, माइनस का वन, माइनस का टू, और जब स्क्वायर करेंगे तो आ जाएगा फोर, तो आ जाएगा फोर ए, बाकी सब जीरो हो जाएगा। तो ए इज इक्वल टू इधर कितना बचेगा, इधर सर जी बचेगा दो, तो a is equal to two by four हो जाएगा। A is equal to two by four हो जाएगा, तो ए इज इक्वल टू कितना आ जाएगा, वन बाई टू आ जाएगा। बताओ कोई दिक्कत है, a is equal to one by two आ गया, जी सर आ गया। अब हम क्या करें, अब दोबारा बताओ अगर मुझे बी की वैल्यू निकालनी हो, मान लो अगर मुझे बी की वैल्यू निकालनी है तो क्या कुछ हो सकता है, बी की वैल्यू में कुछ नहीं हो सकता। अगर सी की वैल्यू निकालनी तो क्या करेंगे, एक्स इज इक्वल टू अगर वन रख दो तो वन रख दें ये जीरो, वन रख दें ये जीरो, सी की वैल्यू निकल के आएगी। तो मैंने कहा एक्स इज इक्वल टू रख दो, x is equal to one रखने पर जब हमने x is equal to one रखा तो ये थ्री इंटू वन और प्लस फाइव तो हो गया एट, एट इज इक्वल टू ये जीरो हो जाएगा और ये जीरो हो जाएगा, ये कितना आएगा तो ये आ जाएगा x is equal one one two तो आ जाएगा टू सी, तो सी इज इक्वल टू बेटा क्या आ जाएगा, सी इज इक्वल टू आ जाएगा फोर। तो कोई दिक्कत है, सी इज इक्वल टू फोर आएगा कि नहीं आएगा? सर बिल्कुल आ जाएगा। अब क्या करना है, अब आपको निकालनी ए की वैल्यू आ गई और सॉरी हाँ ए की वैल्यू आ गई और सी की वैल्यू, आपको बी की वैल्यू निकालनी है। तो बी की वैल्यू निकालने के लिए कोई ऐसा कोई भी इसमें आप मान नहीं रख सकते हो जिससे आपको बी की वैल्यू आ जाए, क्योंकि ए और सी को शून्य करने के लिए या तो इसमें प्लस का वन रखो या तो माइनस का वन रखो और दोनों चीजें इसमें जीरो हो जाएगी। तो बेटा ऐसी कंडीशन में करते हैं कि एक्स स्क्वायर के गुणांकों का की तुलना कराने पर, तो यहाँ पे एक्स स्क्वायर गुणांक क्या होगा, एक्स स्क्वायर ए, भाई जब इसको तोड़ोगे तो एक्स स्क्वायर प्लस, ध्यान से समझो जो अभी मैं लिखूंगा ना, एक्स स्क्वायर के गुणांकों की तुलना कराने पर, तो ये मैं क्या लिख, क्यों लिखता हूं, तो ये चीज बहुत अच्छी तरीके से समझ लो यहाँ पे, क्योंकि दोबारा नहीं बताई जाएगी, ठीक है। यहाँ पे क्या होगा, जब इसको खोलोगे बेटा तो एक्स स्क्वायर प्लस का A square plus B square तो एक्स स्क्वायर आएगा, तो एक्स स्क्वायर के साथ में ए हो गया तो प्लस का ए होएगा, तो अगर हम एक्स स्क्वायर गुणांक की बात करें तो ए आ गया। यहाँ पे अगर बात करें तो एक्स स्क्वायर, एक्स स्क्वायर तो प्लस का बी आएगा, तो भाई एक्स के साथ में प्लस का बी ही तो गुणांक आएगा, तो मैंने कहा प्लस बी। और तुलना कहाँ से कराते हो, इस वाले से, तो यहाँ पे क्या कोई एक्स स्क्वायर का गुणांक है नहीं है, तो अगर जो नहीं होता मतलब क्या रहा होगा सर जी, जीरो रहा होगा, क्या रहा होगा, जीरो रहा होगा। ए की वैल्यू आपको पता है क्या है, one by two plus B is equal to zero, तो बताओ बी इज इक्वल टू क्या आ जाएगा, तो बी इज इक्वल टू माइनस का वन बाई टू। ए की वैल्यू पता है, बी की वैल्यू पता है, सी की वैल्यू पता है। अब आप बहुत ज़्यादा समझदार आदमी हो कि अब आपको क्या करना है, तो आप रखो अपना ए की वैल्यू रखो जाके, ये देखो है ए की वैल्यू रखो, बी की वैल्यू रखो, सी से ए क्या है, ए है सर जी वन बाई टू, तो वन बाई टू कर देंगे बाहर, integration of one upon x plus one, ठीक है। बी की वैल्यू माइनस का वन बाई टू, माइनस का वन बाई टू बाहर, माइनस का वन बाई टू बाहर और integration one upon x minus one. कोई दिक्कत सर? कोई दिक्कत नहीं है। सी की वैल्यू है आपकी फोर, तो फोर हो गया बाहर, तो प्लस का four integration one upon x minus one का होल स्क्वायर। समझ गया कि नहीं समझ गया? अच्छा, अब क्या करेंगे, ये हो जाएगा, देखो ये हो जाएगा one by two log x, और अब अगर एक्स की करने जाओगे तो ये हो जाएगा वन प्लस वन तो वन, और ये हो जाएगा जीरो, तो खत्म, ठीक है। माइनस का one by two log x, x minus one, और प्लस का यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे लॉग नहीं लगेगा, क्यों, ये लिखा है एक्स की पावर, देखो अगर देखो एक्स माइनस वन आप कहोगे कि इसको एक्स की पावर एन की के रूप में आप क्यों ट्रीट करते हो, मैं इसलिए ट्रीट करता हूं क्योंकि बेटा अगर, अगर आपने इसको टी मान भी लिया तो जब इसका आप डिफ्रेंसिएशन करोगे तो डी एक्स, एक्स का डी एक्स हो जाएगा और इसका हो जाएगा डी, डी, इसका हो जाएगा जीरो प्लस डी टी, तो बेटा dt की जगह में dx रखना ही है आपको, ना तो कुछ रिप्लेस होगा ना कुछ गेन होगा, बाद में घूम के वही आना है आपको, समझ गए कि नहीं समझ गए? इसलिए यहाँ से सीधे कर लिया जाता है। अगर यहाँ पे एक्स स्क्वायर होता तो मानना पड़ता, क्यों मानना पड़ता? चूंकि टू एक्स डी एक्स आता तो वन बाई टू आता तो वन बाई टू यहाँ पे ऐड होता, लेकिन यहाँ पे ऐसा कुछ भी नहीं आएगा जो मल्टीप्लाई डिवाइड में ऐड होता है। मैं आपको अंदर की बात बता रहा हूँ, बहुत ध्यान से समझना। तो इसको ट्रीट करें एक्स की पावर एन, तो बेटा जब इस ये ऊपर जाएगा तो एक्स की पावर माइनस टू हो जाएगा, माइनस टू हो जाएगा। आप जानते हैं एक्स की पावर एन का फार्मूला होता है एक्स की power n plus one upon n plus one, तो डायरेक्टली करते हैं तो प्लस का फोर एक्स की power minus two plus one upon minus two plus one. Okay, तो अगर बात करें आगे तो आ जाएगा one by two log x plus one minus का one by two log x minus one और प्लस का देखो माइनस वन आएगा, माइनस वन आएगा तो ये क्या कर देगा, माइनस का फोर कर देगा, तो माइनस का फोर। अभी देखो ऊपर क्या है, एक्स माइनस वन की पावर माइनस वन है, नीचे जाएंगे प्लस हो जाएगा, तो अपॉन एक्स माइनस वन और प्लस सी। बताओ कोई दिक्कत है किसी को, बता दो किसी कोई दिक्कत? ये है आपका आंसर। तो मैंने बार बार यही कहा है, जो बच्चा दिमाग से क्वेश्चन करेगा बेटा कॉन्सेप्ट कुछ भी नहीं है, कॉन्सेप्ट सेम टू सेम होता है। सब्स्टिट्यूशन होने के बाद में क्वेश्चन बहुत ही छोटा बचता है, बेहद स्मॉल हो जाता है। मैं बार बार कहता हूँ मैं जल्दी नहीं पढ़ाऊंगा, मैं एक एक चीज़ क्लियर करके ही पढ़ाऊंगा। किसी को देखना है तो वो देखे वीडियो, अगर नहीं देखना है तो वो ना देखे, मेरा इसमें कोई भी पर्सनल लाभ नहीं है, समझ रहे हो? ठीक है, तो मैं एक एक चीज़ ही, एक एक चीज़ बिल्कुल विधिवत बताऊंगा। जो बच्चे देख रहे हैं उन, उनको मैं, अ, मेरी नज़र में वो बच्चे हैं कि वो देख रहे हैं तो वो चाहते हैं कि मैं पूरा पढ़ाऊँ, मैं हर एक चीज़ बताऊँ, मैं छोटी से छोटी चीज़ में इसीलिए फोकस करता हूँ। ठीक है, स्क्रीनशॉट फटाफट करें और मैं आगे का क्वेश्चन पढ़ाऊँ। हटा दें, चलो देखो एक एक क्वेश्चन में दस दस मिनट मैं इसीलिए लगाता हूं ताकि अगर कभी इस टाइप का क्वेश्चन आए तो आपका गलत नहीं होना चाहिए, क्योंकि ये लॉन्ग क्वेश्चन है दो से तीन नंबर में, और पक्का है कि शर्त लगा लो आप कि आना है तो आना है, एक हज़ार परसेंट मैं श्योर हूँ कि ये क्वेश्चन आएगा, जरूर आएगा, समझ रहे हो? चलो आगे बात करते हैं। अगर बा-, बात करें आगे हम दस नंबर क्वेश्चन की बेटा, ठीक है, दस नंबर क्वेश्चन कहता है two x minus three upon क्या आ जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस का वन और टू एक्स प्लस का थ्री। कैसे करोगे? आप जानते हो कि ये जो हमारा लिखा हुआ है इसको मुझे सही करके लिखना है। यहाँ पे आपने यहाँ पे भांप लिया कि पहले क्वेश्चन के तरीके कि एक्स स्क्वायर माइनस का ए स्क्वायर ये फॉर्मूला लिखा हुआ है, तो सर जी लिख देंगे two x plus three upon x plus one और एक्स माइनस वन। यहाँ पे एक्स ए स्क्वायर माइनस का बी स्क्वायर, इसको स्क्वायर कर सकते हो कि नहीं कर सकते हो? सर बिल्कुल कर सकते हैं। इतना आ गया और जो अपना लिखा है वो तो हो ही जाएगा। तो अब बताओ सबसे पहले प्रॉपर फंक्शन चेक कर लिए हो? सर बिल्कुल चेक कर लिए हैं कि ये वाला जो है ना ये प्रॉपर फंक्शन है, क्योंकि नीचे की घात है तीन और ऊपर की घात है एक। तो आपने बताया है कि हर की घात अगर अंश की घात से बड़ी होती तो प्रॉपर फंक्शन होता है, उसका इंटीग्रेशन हो जाता है। अगर आगे की बात करें तो इसको हम, अ, चेंज करेंगे आंशिक भिन्न में, तो a upon X plus one plus b upon x minus one plus c upon two x plus three. Okay, आप क्या करोगे सर जी, अब करेंगे ये कि एक्स ए बी सी का हम मान निकालेंगे, तो इसको इधर देखना घसीट के लाते हैं, इधर यहाँ रखते हैं। Two x plus three is equal to a into क्या होगा, तो ए ये कटेगा, ये दोनों उसके साथ में लग जाएंगे, तो एक्स माइनस वन और टू एक्स प्लस का थ्री प्लस अगर बी करेंगे तो बी के ये कट जाएगा, ये दोनों साथ में लग जाएंगे, तो एक्स प्लस का वन और टू एक्स प्लस का थ्री। अगर बात करें हम सी की, सी में ये कटेगा, ये दोनों लग जाएंगे, एक्स प्लस का वन और एक्स माइनस का वन। बताओ कोई दिक्कत है सर? कोई दिक्कत नहीं है। अगर बेटा हम यहाँ से करना चालू करें, अगर हम कहेंगे बेटा मुझे ए की वैल्यू निकालनी है, तो बताओ क्या रखेंगे। अगर सर जी आपको ए की वैल्यू निकालनी है तो बी और सी देखो x plus one x plus one, अगर यहाँ पे हम माइनस वन रख दें, x is equal to minus one रख दें, ए की वैल्यू आ जाएगी सर? बिल्कुल आ जाएगी। तो मैंने कहा कि x is equal to minus one रखने पर, x is equal to मैंने, मैंने माइनस वन रखा, तो यहाँ पे माइनस वन रखोगे तो two minus one minus two और प्लस का थ्री तो वन आएगा, तो one is equal to a into minus one रखना है तो माइनस वन माइनस वन तो आ गया माइनस का टू, माइनस का टू और ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा माइनस का टू और प्लस का थ्री तो आ जाएगा प्लस का वन। तो यहाँ से कितना आ गया, तो आ गया वन इज इक्वल टू माइनस का टू ए। तो ए इज इक्वल टू अगर हम बात करें तो ए इज इक्वल टू आ जाएगा माइनस का वन बाई टू। कोई दिक्कत? ये देखो आ गई आपकी ए की वैल्यू, ठीक है। अब मैं कहूँ कि अगर आप बी की वैल्यू निकालो तो बी की वैल्यू नहीं निकलेगी, लेकिन सी की वैल्यू जरूर निकल आएगी। कैसे? अगर यहाँ पे आप देखो ए के पास में ये है और बी के पास में भी ये है, अगर आप x is equal to यहाँ पे लिख दें, यहीं पे लिखते हैं देखो, अगर आप x is equal to, अगर आप x is equal to minus का, अगर यहाँ पे क्या कर दो, यहाँ पे अगर आप माइनस का थ्री बाई टू कर दो, अगर x is equal to minus का थ्री बाई टू कर दो तो थ्री से तो टू से थ्री बाई टू तो टू से टू कटेगा, माइनस का थ्री बचेगा, माइनस का थ्री प्लस थ्री जीरो यहाँ और इसके साथ में है तो सी का मान निकलेगा। x is equal to minus का थ्री बाई टू रखा, तो अब माइनस का थ्री बाई टू रखोगे x इज इक्वल टू, तो टू से माइनस थ्री माइनस थ्री तो यहाँ पे आ जाएगा जीरो, ठीक है। यहाँ पे क्या आ जाएगा, यहाँ पे जीरो और ये भी आ जाएगा जीरो। अब उसकी बात करते हैं तो सी ये क्या हो जाएगा, x is equal to minus का थ्री बाई टू, माइनस का थ्री बाई टू प्लस का वन और माइनस का थ्री बाई टू माइनस का वन। तो अगर बेटा बताओ यहाँ पे करेंगे कितना आएगा, सी इंटू यहाँ पे करेंगे आ जाएगा टू, तो आ जाएगा माइनस का वन बाई टू इंटू यहाँ पे करेंगे तो आ जाएगा माइनस का फाइव बाई टू, ठीक। कितना हो जाएगा, तो zero is equal to c into minus minus plus तो आ जाएगा फाइव बाई फोर। तो अगर सी की बात करें तो सी इज इक्वल टू आ जाएगा जीरो। आएगा कि नहीं आएगा बताओ, आएगा कि नहीं आएगा? क्योंकि यहाँ से अगर बेटा जीरो हो गया तो c is equal to zero आएगा, जो कि हो जाएगा गलत। क्या हो जाएगा, गलत। क्योंकि अगर सी की वैल्यू अगर जीरो निकाल दी, सी की वैल्यू अगर जीरो निकाल दोगे तो यहाँ पे रखोगे क्या, समझ गए, तो जीरो हो जाएगा। अब क्या करेंगे सर, यहाँ से हो गया सर गलत, और ना आप इतना करते ना आपको पता चलता कि जब गलत हो जाएगा तो कैसे करेंगे। अब जब गलत हो गया तो हम करेंगे ये कि अब सर जी आपने एक्स स्क्वायर और एक्स की के घातांकों गुणांकों की तुलना करना आपने हमें सिखाया है, तो हम यहाँ पे सर जी ये लिखेंगे कि एक्स स्क्वायर व एक्स के गुणांकों की गुणांकों की तुलना करने पर। अब कैसे करेंगे, अब देखो एक्स के गुणांक तो इसमें मिलेगा एक्स स्क्वायर पर, तो सबसे पहले एक्स स्क्वायर करो। देखो अगर इसका एक्स के साथ करो एक्स स्क्वायर आएगा, क्या आएगा, एक्स स्क्वायर आएगा, तो बताओ इसका ए का मल्टी ए किसका गुणांक हो जाएगा। तो अगर हम यहाँ पे अगर मल्टीप्लाई करने की बेटा कोशिश करेंगे तो आ जाएगा टू, आ जाएगा टू एक्स स्क्वायर। तो अब उसको उसके साथ में ए का गुणांक होता है टू ए एक्स स्क्वायर हो जाएगा, तो यहाँ से आएगा टू ए और यहाँ से क्या आएगा, यहाँ से आएगा टू बी, क्या आएगा टू बी, और यार लेकिन फिर वो प्लस सी भी आ जाएगा। और इसमें भारी समस्या आई, तो अब क्या करेंगे, अच्छा माइनस वन बाई टू में आया काहे नहीं है, ओ my god, oh my god, देखो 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 सब गड़बड़ हो गया, यहाँ से देखो गड़बड़ हो गया। क्या गड़बड़ हुआ है, यहाँ पे बेटा था टू एक्स माइनस का थ्री था, क्या था टू एक्स का टू एक्स माइनस का थ्री था, इसीलिए सब गड़बड़ हो रहा था। X is to minus one रखने पर देखो आंसर कितना आएगा, तो इसमें रखा तो माइनस का टू और माइनस का थ्री तो आ जाएगा माइनस का five is equal to A into minus का, तो यहाँ पे माइनस का टू, माइनस का टू आ गया और प्लस का तो आ गया था माइनस का टू आ गया था इंटू में इसके। तो अगर बात करें ए इज इक्वल टू आ जाएगा माइनस माइनस हो गया प्लस, तो आ गया five by two, A is equal to कितना आ गया फाइव बाई टू आ गया, ठीक है। अब अगर आप x is equal to minus का थ्री बाई टू रखोगे तो अब आंसर आएगा कि यहाँ पे मैंने गड़बड़ कर दिया था। क्या गड़बड़ किया था, ऊपर यहाँ पे एक्स माइनस थ्री था, मैंने यहाँ पर एक्स प्लस थ्री ले लिया था, इसलिए गड़बड़ हो गया। तो अगर रखें इसमें तो माइनस थ्री माइनस थ्री तो माइनस का सिक्स इज इक्वल टू, ये भी खत्म, ये भी खत्म, तो ये बचा। यहाँ पे क्या रहा, तो यहाँ पे आ रहा था माइनस का फाइव बाई फोर सी, तो सी इज इक्वल टू क्या आ जाएगा, c is equal to minus minus हो गया प्लस, तो आ जाएगा c is equal to six into four by five, कितना आ जाएगा twenty four by five. Okay, अब आपको क्या निकालना है, तो सर अब हमको निकालना है, मुझे ए की वैल्यू पता हो गई और मुझे सी की वैल्यू पता हो गई, अब मुझे निकालना है ओनली बी की वैल्यू। तो बी की वैल्यू में कोई फार्मूला तुम लगा नहीं सकते हो, तो करोगे क्या सर, करेंगे क्या कि हम एक्स स्क्वायर गुणांकों की तुलना कराएंगे। तो एक्स स्क्वायर के गुणांकों की तुलना कराने पर कैसे कराओगे, एक्स स्क्वायर के गुणांकों की जब तुलना कराएंगे सर जी, तो यहाँ पे आएगा टू ए प्लस का टू बी और प्लस का c is equal to zero. इसमें किसी को दिक्कत है? अगर है तो फिर आप, आ, सही से क्वेश्चन पढ़ नहीं रहे हो, समझ रहे हो? और अगर है तो नहीं पढ़ रहे हो सही से। ए की वैल्यू तुमको पता है two into five by two plus का बी की निकालना है और सी की तुमको पता है twenty four by five is equal to zero. ये बेटा कट गया तो आ गया फाइव, तो फाइव प्लस का ट्वेंटी फोर बाई फाइव और प्लस का two b is equal to zero. यहाँ से अगर करें तो twenty five plus twenty four कितना हो जाएगा बताओ, forty nine by five, forty nine by five plus का two b is equal to zero, तो बी इज इक्वल टू कितना हो जाएगा फोर्टी नाइन अपॉन टेन। बताओ समझ में आया, फोर्टी नाइन अपॉन टेन। तो ये देखो सी है, ये ए है और ये बी है। अब आप अपना क्वेश्चन आराम से करोगे। देखो मैं इतना पोर्शन हटा देता हूँ, ठीक है, अरे ताकि क्वेश्चन करने में आसानी हो जाए, ठीक है। करें क्वेश्चन अपना, तो जी सर करें। ए की वैल्यू कितनी है सर, ए की वैल्यू है कितनी है, ए की वैल्यू फाइव बाई टू, तो five by two integration one upon x plus one, okay, plus का, अ, सी कितना है, सॉरी बी कितना है, बी है प्लस का forty nine by ten integration one upon x square minus का वन, ओके। कुछ गड़बड़ सर? कोई गड़बड़ नहीं है। और प्लस का सी अपॉन सी कितना है, तो सी है आपका twenty four by twenty four by five integration one upon two x plus का थ्री। तो कितना, कितना सरल क्वेश्चन है, कैसे करेंगे, तो five by two log x plus one, okay, plus का forty nine by ten log x minus one, ठीक है, प्लस का twenty four by five log two x plus three. अब जो टू एक्स प्लस थ्री है तो टू एक्स का करेंगे तो क्या आएगा, जब टू एक्स से करेंगे तो वन अपॉन टू आ जाएगा, तो यहाँ पे कर दो और वन अपॉन टू, तो टू का कर दो मल्टीप्लाई, तो देखना फाइनल क्या आएगा, फाइव बाई टू लॉग, समझ रहे हो लास्ट में क्या किया यार, जब लॉग को करोगे तो टू एक्स प्लस थ्री का करोगे तो टू कहाँ पे आएगा, नीचे आ जाएगा और थ्री का हो जाएगा जीरो, तो वन अपॉन टू करना है तो इसलिए हमने यहाँ पे कर लिया, प्लस का forty nine by ten log x minus one plus का twenty four by ten log two x plus का थ्री और प्लस का सी, यही है आपका आंसर। और कोई दिक्कत है तो यहाँ से दिमाग लगाना, यहाँ से दिमाग लगाना, दिमाग नहीं लगाओ क्वेश्चन नहीं आएगा, समझ गए? बताओ बेटा बात समझ में आ गई? तो यहाँ से हमने गड़बड़ क्या किया था, यहाँ से केवल इतना गड़बड़ किया तो देखो पूरा क्वेश्चन डिस्टर्ब हो गया था, आप, आपका आंसर ही नहीं आ रहा था, आंसर हम लोग डिसाइड नहीं कर पा रहे थे कि आंसर यहाँ इसमें हम क्या लिख दें जिससे हमारा सही हो जाए, समझ गए? तो ये आपको चीज़ें नहीं करनी, हटा दें बेटा, हटा दें, स्क्रीनशॉट अब तक हो गया होगा। चलो अगला क्वेश्चन करते हैं।
तो अब आप समझ गए कि अगर नहीं निकल रहा है तो कैसे करना है। अगर थोड़ा सा अगर क्वेश्चन गलत आए और आप अपने कायदे से चल रहे हो, ठीक है, और आपका आंसर अगर नहीं निकल रहा है, यहाँ पर ए बी सी के मान अगर डिस्टर्ब हो रहे हैं, समझ जाओ कहीं ना कहीं हमने गलत कर दिया है। और आप एक बार जाके रिवर्स चेक कर लो, और जैसे चेक करोगे खुद ही पता चल जाएगा आपने गलत कहाँ पे किया। बेटा देखो ग्यारह number question, eleven number question है, आज का लास्ट क्वेश्चन है, ध्यान से देखना है। Five x upon x plus one और एक्स स्क्वायर प्लस का फोर। अगर आप दिव्य चक्षु वाले आदमी हो, अगर आप दिव्य चक्षु वाले आदमी हो तो यहाँ पे दिखेगा एक्स स्क्वायर माइनस का टू स्क्वायर, तो ए स्क्वायर माइनस का बी स्क्वायर। तो यहाँ पे सीधे सीधे करते चलते चल रहा five x upon x plus one x plus two x minus two is equal to. अब क्या करोगे, आंशिक भिन्नों में बदल लो। कैसे करोगे, a upon x plus one plus का b upon x plus two plus का c upon x minus two. Okay, हो गया यहाँ तक। अब क्या करोगे तो सर जी अब करेंगे ये कि अपना वही ए बी सी की वैल्यू निकालेंगे तो कितना आ जाएगा, five x is equal to a x plus two x minus two, okay, plus का बी एक्स प्लस वन और एक्स माइनस का टू, समझ गए, प्लस का सी एक्स प्लस का टू और एक्स प्लस का वन। बताओ कोई दिक्कत है, कोई दिक्कत है किसी को? सर कोई दिक्कत नहीं है। समझ गए यहाँ तक, यहाँ तक आ गया। कैसे करेंगे तो यहाँ पे बताओ कैसे करेंगे। अगर मुझे ए की वैल्यू मान लो निकालनी है तो इसमें और इसमें क्या रख दो, माइनस वन रख दो, x is equal to, x is equal to minus one रखने पर, x is equal to minus one रखने पर कैसे रखेंगे, रखेंगे देखो आएगा क्या, माइनस वन रखो तो आ जाएगा माइनस का फाइव इज इक्वल टू ये और ये जीरो हो गया, इसका बचा तो ए इंटू माइनस का क्या रखा वन, तो आ गया प्लस का वन और माइनस का वन रखा तो माइनस का थ्री, तो आ गया माइनस का थ्री ए, क्या आ गया माइनस का three a, a is equal to आ गया फाइव बाई थ्री। कोई दिक्कत सर नहीं। अब क्या करेंगे, अब हमें निकालना है, मान लो बी का निकालना है, तो इसमें और इसमें दें क्या रख सकते हैं, तो अगर हम रख दें माइनस का अगर टू रख दें तो खत्म हो जाएंगे दोनों, बी का आ जाएगा। तो x is equal to minus two रखने पर कि कैसे करेंगे सर, माइनस टू रखो, माइनस टू रखेंगे तो आ जाएगा माइनस का टेन इज इक्वल टू ये खत्म हो गया और ये खत्म हो गया, ये वाला बचा देखो माइनस टू खत्म, माइनस टू खत्म और ये वाला बचा, तो इसमें क्या आ जाएगा, तो माइनस टू प्लस वन तो माइनस का वन और माइनस टू माइनस टू तो माइनस का फोर, तो माइनस का वन माइनस का फोर कितना हो जाएगा प्लस का फोर, क्योंकि मल्टीप्लाई प्लस का फोर तो बी तो फोर, तो b is equal to minus का टेन बाई फोर, तो अगर बेटा हम सॉल्व करेंगे तो आ जाएगा माइनस का five by two. Okay got it. अगर बात करें हम सी की, तो बताओ सी का कुछ जुगाड़ है, तो सी का जुगाड़ ये है कि अगर मैं इसमें और इसमें देखो है जुगाड़ कैसे, अगर इसकी जगह पर रख दो प्लस टू, इसकी जगह पर प्लस टू, मतलब अगर प्लस टू रख दो तो ये दोनों खत्म हो जाएंगे, सी का आ जाएगा, तो यहीं से लिख लो x is equal to two रखने पर, तो टू रखोगे तो यहाँ पे आ जाएगा टेन, बेटा ये खत्म हो गया, ये खत्म हो गया, अब बचा ये, तो टू रखो तो टू टू फोर, और फोर या इसमें फोर इसमें थ्री तो हो जाएगा ट्वेल्व। तो ट्वेल्व सी कितना, ट्वेल्व सी, तो सी इज इक्वल टू आ जाएगा टेन बाई ट्वेल्व, अगर कट करेंगे तो आ जाएगा फाइव बाई सिक्स। कोई दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं है। देखो कितना, मतलब अगर आपको प्रोसेस पता है तो आप बहुत रफ्तार से क्वेश्चन को कर सकते हो और कोई भी दिक्कत नहीं है। अब क्या करोगे तो सर करना क्या है, अपना क्वेश्चन करेंगे, कैसे करोगे तो आप ए बी सी की वैल्यू रखेंगे। तो सर ए कितना है, तो ए है फाइव बाई थ्री, कैसे रखोगे, five by three integration one upon x plus one, ठीक है। बी कितना है, माइनस का फाइव बाई टू, तो माइनस का five by two integration one upon x plus का टू, ओके, प्लस का सी कितना है, सी है सर जी फाइव बाई सिक्स, तो five by six integration one upon x minus two. कोई दिक्कत? तो सर कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ से अगर करने की कोशिश करें तो five by three log x plus का वन, ओके, माइनस का five by two log x plus का टू, ओके, ठीक है। फिर यहाँ से प्लस का five by six log x minus का टू, बताओ, और प्लस का सी नहीं लिख पाओगे। किसी बच्चों को कोई दिक्कत हो तो बताओ। तो अगर तरीका पता है तो आंशिक भिन्नों द्वारा बड़े बड़े क्वेश्चन को आप ऐसे ही फतेह कर सकते हो। अगर तरीका नहीं पता है तो बेटा बहुत मुश्किल होने वाली है, बहुत मुश्किलें बढ़ जाएंगी आपकी। समझ गए कि नहीं समझ गए? तो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं तो यही रिकमेंड करूंगा कि आप तरीके बहुत अच्छी तरीके सीखिए, च्यू करिए, चबा जाइए और बहुत अच्छी तरीके सीख लीजिए ताकि आपको आने वाले क्वेश्चंस में कोई भी दिक्कत ना हो। क्वेश्चन एक या दो क्वेश्चन पक्का मिलेंगे, दो या तीन नंबर में, दो या तीन नंबर में, एक नंबर क्वेश्चन में नहीं मिलेगा, एक नंबर में नहीं मिलेगा। स्पेशल क्वेश्चन, स्पेशल जो फार्मूले के मैंने क्वेश्चन कराए थे उनसे ज़्यादा ये इंपॉर्टेंट है, इनको बहुत अच्छी तरीके से ध्यान देना है। इनका बड़ा सीधा सा रूल होता है, अगर एक बार सीख जाओगे फिर दोबारा कभी सीखने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। इनको आप आराम से ऐसे ही लगाते चले जाओगे जैसे मैं लगा रहा हूँ, मैं आपको सिखा रहा हूँ, जैसे एक एक चीज़ मैं आपको डिफाइन कर रहा हूँ कैसे करना है कैसे नहीं करना। यहाँ पे देखो मैंने एक्स स्क्वायर के गुणांकों की तुलना की नहीं की, क्यों? क्योंकि यार सबके मान जब निकल रहे थे तो हमें तुलना करने की कोई भी ज़रूरत नहीं पड़ी है। अगर सबके मान ना निकल रहे होते तो मैं तुलना इसमें करता और तुलना करके आपको बताता भी कि कैसे मैंने तुलना की, क्यों की, क्यों नहीं की। मैं जिसमें तुलना करता हूं मैं आपको बताता भी हूं, क्योंकि यहां पे अगर ऐसा रख दोगे तो दो चीजें या तीन चीजें क्या हो जाएंगी, कैंसिल हो जाएंगी, तो प्लीज इसमें नहीं रखना है, और जिसमें रखना है मैं उसमें जरूर बताता हूं। तो आप जानते हैं मैंने यह क्वेश्चन पूरा बताया है, आप इसका स्क्रीनशॉट करना चाहें तो कर सकते हैं। और फिलहाल आज के लिए इतना ही। मैं जो नेक्स्ट वीडियो लेके आऊँगा, मैं प्रयास करता हूँ ज़्यादा ज़्यादा क्वेश्चन क्वेश्चंस हो जाएं, लेकिन बेटा अच्छा पढ़ाने के चक्कर में, क्वालिटी देने के चक्कर में ज़्यादा ज़्यादा क्वेश्चन नहीं हो पाते हैं। इसके लिए मैं कुछ नहीं कर सकता हूँ क्योंकि मैं क्वालिटी के साथ समझौता नहीं कर सकता हूँ, मुझे बहुत ज़्यादा क्वांटिटी नहीं चाहिए। मुझे ये है कि अगर मैं तीन सवाल आपको बताऊंगा, चार सवाल आपको बताऊंगा, अगर आप बहुत अच्छी तरीके से उनके कॉन्सेप्ट क्लियर करते हो तो आप उस तरह के हज़ार सवाल कर सकते हो। मैं आपको पाँच क्वेश्चन, दस क्वेश्चन, पंद्रह क्वेश्चन एक क्लास में कराऊंगा और मैं आपको तरीका नहीं बताऊंगा, क्योंकि मैं यूट्यूब में देखता हूँ कि टीचर पढ़ाते तो बहुत अच्छा है लेकिन बच्चों को प्रॉपर तरीका नहीं बताते हैं कैसे करते हैं। तो यहाँ कहीं ना कहीं कमी मैं पाता हूँ, तो मैं इस कमी को दूर करने की भरसक कोशिश करता हूँ कि आपको कभी ये ना लगे कि पढ़ा इन्होंने भी वही कर रहे हैं, समझ रहे हो, सब लोग एक टाइप का कर रहे हैं। मैं किस क्यों, मैं एक बात बताऊँ, मैं क्यों सीरीज़ वाइज देता हूँ, मैं क्यों वीडियो में कभी क्वेश्चन स्किप नहीं करता हूँ, जो करता हूँ मैं आपको बताता क्यों हूँ, इसलिए बताता हूँ ताकि आप दिक्कत में ना पड़े, आप सीक्वेंस वाइज पढ़ते जाएँ। और फिलहाल के लिए बस इतना ही कहना है कि अगर वीडियो पसंद आए तो उसको लाइक ज़रूर करो, नहीं आ रहा है बिल्कुल प्रॉपर डिसलाइक करना है, कोई भी दिक्कत नहीं है। कमेंट करो अगर कोई भी सजेशन है, कोई भी अगर ऐसी एक्सरसाइज चाहिए जो शायद आपको लगता है कि ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, हमें नहीं लगता ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और पहले पढ़ाई जानी चाहिए, आप उसमें कमेंट कर सकते हो। बाकी एक साइड से समाकलन चलेगा ही चलेगा, ताकि मैं आप चाहता हूं कि आप कम से कम तीस से चालीस नंबर आराम से ऐसे ही ले आओ, ठीक है। फिलहाल के लिए नमस्कार, जय हिंद।